उत्तर और दक्षिन की दिशा में ना सोई, क्योंकि वो बदलाव आपके लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। अपने टकने के ठीक उपर तक अपने पैरों को अंदर रखें और इसे ढख लें। और 30-40 मिनट ऐसे ही बैठें। अगर आप ऐसा करते हैं, तो जो लोग एलर्जिक हैं, वो ठीक हो जाएंगे। क्या चुम्बक से लाज हो सकता है? और क्या चुम्बक पहनने से स्वास्थे और आध्यात्मिक्ता में साहता मिलती है? अगर आपको इसकी जानकारी नहीं है, तो हम एक चुम्बक पर जी रहे हैं। जो भी इसी चुम्बक का एक हिस्सा है, और यह अपने आप में एक चुम्बक है। हो सकता है, बहुत से लोग चुम्बक की तरह काम नहीं कर रहे हैं, वो सब के साथ विपरीद ध्रूव हो सकते हैं, या फिर एक ही ध्रूव जिससे हर कोई दूर होना चाता है। तो बाजार की ताकतें बहुत कुछ कहती हैं। अगर आप अपने शरीर पर चुम्बक पहनते हैं, तो इससे आपके शारिरिक मापदन में कुछ बदलाव आ सकता है। लेकिन इसका कोई मतलब नहीं है। अगर आप जाकर एक इलेक्रिकल ट्रांस्मिटर के बगल में खड़े हो जाएं, तो आप अपने शरीर में होने वाले बदलावों को माप सकते हैं। अगर आप किसी पेड के पास खड़े हो जाएं, तो आप वाकई अपने शरीर के बदलावों को माप सकते हैं। अगर आप खड़े होते हैं, तो आपका शरीर एक तरह से काम करता है। अगर आप सिर्फ जमीन पर लेड जाएं, तो ये एक अलग तरीके से काम करेगा। इसे समझते हुए हमने आप से कहा, उत्तर और दक्षिंड दिशा में नस होएं, क्योंकि ये बदलाव आपके लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होंगे। तो क्या मुझे चुम्बक पहनना चाहिए? जरूरी नहीं है, उससे कुछ बदलाव हो सकते हैं। मानव शरीर के विज्ञान को इतना आसान न समझे, ओ ब्लड प्रशर पांच अंग गिर गया है, तो सेहत अच्छी हो रही है। मानव शरीर इस तरह काम नहीं करता। शरीर इससे कहीं ज्यादा पेचीदा है। मैं कहूंगा कि ऐसे तांत्रिक अभ्यास हैं, जिनसे हम आपको दुनिया के उस हिस्से से अच्छी तरह से तालमेल मिला सकते हैं, जिसमें आप रहते हैं। एसी चीजें, एसी चीजें की जा सकती हैं, पर उसका फायदा अभी होता था, जब ऐसा समय था, जब लोग कभी भी दस मील से ज्यादा नहीं चलते थे, जहां पर भी वो रहते थे, क्योंकि लोग बस पैदल चलते थे, वो वाकई किसी एक स्थान से बहुत दूर नहीं जाते थे, तो उस समय शरीर स्वाभाविक रूप से धर्ती के साथ तालमेल में आ जाता था, एक विशेश तरीके से उस स्थान के कॉडिनेट्स के आधार प जगा के साथ तालमेल में ले आऊं, और कल सुबा आप दूसरी जगा के लिए उडान भरें, तो आप में अपने शरीर को फिर से तालमेल में लाने का ज्यान और ख्रमता होनी चाहिए, वरना शरीर कई तरह से परिशान हो जाएगा, तो मैं कहूंगा, अगर आप बड़े मै पहनने से कहीं ज्यादा फाइदेमंद होगा, और आप पर लोहे की कीलें भी चिपक सकती हैं, तो सुबह आप ये कर सकते हैं, श्रामबवी करने के बाद किसी मैदान में एक छोटा गढढ़ा खो दें, आपके लिए नहीं, केवल दो फीट, और बस अपने टकने के ठीक उपर तक, अपने पैरों को अंदर रखें और उसे ढख लें, और 30-40 मिनिट बैठें, बस धरती से जुड़े रहें, आपका शरीर खुद को बड़े चुमबक के साथ तालमेल में ले आएगा, और आपको अपनी कलाई ये अपने टकने पर चुमबक नहीं पहनने प जाए, आप 2 फिट गहरा गड़ा खोद कर, उसमें अपने पैर रखकर उसे ढख दें, आपका सिस्टम बड़े चुमबक के साथ बहुत अच्छे से तालमेल में आ जाएगा, और इससे कई चीज़ें जुड़ी हुई हैं, कई सारी चीज़ें, आपने भारती योगियों को गले तक मिट्टी में दफन होने के बारे में सुनाया, मैं वही सुझाव देने वाला था, पर मुझे पता है कि आप वो नहीं करेंगे, इसलिए मैंने पैर कहा, तो बस पैरों को मिट्टी में गाड़ दें, अगर ये वाकई मददगार है, तो आप गरदन तक खुद को गा पतर होगा, लेकिन आपकी गरदन तक दफन होने का आसान तरीका मिट्टी का स्नान है, आप कोई भी आजमा सकते हैं, लेकिन पैरों को गाड़ना आसान है, अगर आप ऐसा करते हैं, तो आप देखेंगे, कम से कम सेहत के मामले में, आप में से जो लोग ऐलर्जी से पीडित हैं, अलर्जी का मतलब है कि किसी तरह से आपको ये धर्टी पसंद नहीं है, आप में कुछ ऐसा है जो यहां के जीवन या इस धर्टी की जीवन बनाने वली सामगरी के साथ तालमेल में नहीं हैं, आप थोड़े एलियन बन रहे हैं, यही अलर्जी का बुनियादी मतलब है तो अगर आप खुद को धर्टी के तरीकों से जोड़ लेते हैं, तो अलर्जी गायब हो जाएगी तो पैरों से शुरुआत करें, अगर ये काम करता है, तो थोड़ा गहरा जाएं, ये काम करेगा झालर्जी मतलब हो जाएगी